दोस्तों अभी अभी एक पीडीएफ डाउनलोड हुआ है ब्राइटकॉम ग्रुप के लिए। तो कंपनी ने जो है वो शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर कुछ कहा है। कंपनी ने क्या कहा है अभी अभी आप देख सकते हैं, जस्ट अभी अभी अपलोड हुआ है। 20 अप्रैल 2023 को कंपनी सेबी को बता रही है कि उन्होंने अपने कुछ शेयर जो है वो गिरवी रखे थे, ये कंपनी कहती है। उसके बाद बताती है कंपनी कि 2014 से लेकर 2020 तक क्वार्टर एंड वहाँ तक कंपनी ने जो है शेयर जो है गिरवी रख रखे थे। और कहाँ कहाँ रखे थे? ICICI bank, SBI bank, Canara bank, Axis bank N और अदर एनबीएफसी वहाँ पर रखे थे। और कुछ प्राइवेट लेंडर्स भी थे जहाँ पर इन्होंने जो है शेयर को गिरवी रखा हुआ था। तो कंपनी कहती है कि हमने वो शेयर नहीं बेचे, जो प्राइवेट लेंडर्स थे उन्होंने ये शेयर जो है वो बेच दिए हैं। और कब बेचे हैं? 2014-15 में बेचे हैं, इक्कीस रुपये से लेकर छः रुपये के भाव तक, इक्कीस रुपये बीस पैसे से लेकर छः रुपये बीस पैसे के भाव पे। कितने शेयर बेचे हैं? The number of share sold was around 5.4 crore share. इतने शेयर उन्होंने बेचे हैं। ये सफाई दे रही है कंपनी। और आगे बताती है कंपनी 2016 से लेकर 2020 तक प्रमोटर ने लेकर लोन ले रखा था, उस लोन के बदले में उन्होंने शेयर जो है वो गिरवी रखे हुए थे और उन गिरवी शेयरों को जो है उन्होंने बेच दिया। अब कंडीशन ये भी आती है दोस्तों, यहाँ पर दो चीज़ें निकल के आ रही है। एक चीज़ तो ये निकल के आ रही है कि ये शेयर बहुत पहले ही बिक चुके हैं, 2014 से लेकर 2020 तक। उसके बाद दूसरी चीज़ क्या निकल के आ रही है कि अगर प्लेज थे तो क्या आपने प्लेज के बारे में बता रखा था? ये भी एक बहुत इम्पोर्टेंट बात है कि आपने प्लेज के बारे में बता रखा था या नहीं बता रखा था। आगे अगर हम पढ़ेंगे, आप भी इसको पढ़ सकते हो, ये स्क्रीन के ऊपर आ रहा है। उसके बाद कंपनी बोल रही है कि ये बहुत बॉटम की प्राइस पे बेचे हुए हैं। There from 2016 to 2020 there the promoter had taken a loan, उन्होंने लोन लिया था फॉर बिजनेस पर्पस 2016 से लेकर 2020 के बीच में।
Place their share at few other private lender, और उन्होंने कुछ अदर प्राइवेट लेंडर जो लोन देते हैं, जो प्राइवेट कंपनीज होती है, कुछ भी मान लीजिए इसके अंदर, and these share pledge were also invoke and share were sold by the lender. उन्होंने कहा कि उन लेंडर ने इन शेयरों को बेच दिया in the four year period, चार साल के पीरियड में। The total number of such a pledge share sold around 18 करोड़, 18 करोड़ शेयर बेचे हैं। The average price these sales private lender calculate was दो रुपये सत्तर पैसे के भाव में बेचे, मतलब ये बहुत पहले ही बिक चुके थे। They are the vast major vast majority of the promoter share sold between 2014 से लेकर 2020। अच्छा, यहाँ पर बोल रहे हैं कि promoter we are inter direct. देखिए कैलकुलेशन कैल, कैलकुलेट अगर अपन मतलब करें इस सारी चीज़ों को जो ये बता रहे हैं, इनका कहने का सीधा सीधी बात है कि हमने शेयर को नहीं बेचा। मतलब अगर एक नज़रिए से इस चीज़ को पढ़ा जाए, अब बारीकी से अगर पढ़ेंगे दोस्तों, थोड़ा सा मैं पूरा इसको बारीकी से एक एक चीज़ समझ के आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फ़िलहाल के लिए ये ब्रेकिंग है, बहुत बड़ी न्यूज़ है। और शेयर जो है कंपनी अपनी तरफ से ये बता रही है कि हमने नहीं बेचे हैं। शेयर जो है जहाँ पर इन्होंने गिरवी रखे थे उन लोगों ने बेचा है। अब वो एक एक चीज़ बता रही है कि किस किस भाव पे बेचा है, कब कब बेचा है। अब ये देखने वाली बात होगी दोस्तों कि ये चीज़ें इन्होंने पहले क्यों छुपाई, पहले क्यों नहीं बताई, पहले क्यों नहीं बताई। एक चीज़ तो साफ़ हो गई है कि इनका जो कहने का मतलब ये था, इनके पास जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो इन्हीं के पास है, किसी और के पास नहीं है। दूसरा कि इन्होंने शेयर नहीं बेचे हैं, जहाँ से इन्होंने लोन ले रखा था वहाँ से इनका शेयर बिक गया है। तो जब एक चीज़ बताइए, जब हमको ये कागज़ों में ये दिखाया जा रहा था कि ये जीरो डेट कंपनी है, इसके ऊपर कोई कर्जा नहीं है, तो फिर कर्जा आया कहाँ से दोस्तों? अब ये क्वेश्चन मार्क एक बहुत बड़ा खड़ा होने वाला है कि जब कर्जा था नहीं तो कर्जा आया कहाँ से? या तो इन्होंने पहले ही शेयर जो है प्लेस करके रख रखे थे और कर्जा ले रखा था, और हमको जो इनकी जो बैलेंस शीट है उसमें कर्जा कहीं नज़र नहीं आ रहा था, तभी तो हम शुरू से कह रहे थे ये जीरो डेट कंपनी है, इस पर कोई कर्जा नहीं है। The company shall most humbly submit the regulator the that there was a no intention on means area by the promoter unjustly is this. अब ये कुछ और भी बताने की कोशिश कर रहे हैं।
फ़िलहाल दोस्तों अभी यही ब्रेकिंग न्यूज़ है कि ये इनका कहना है कि जहाँ से इन्होंने लोन लिया था उन लोगों ने इन शेयर को सेल कर दिया और काफ़ी पहले ही सेल कर दिया। ये बहुत पुरानी बात है दोस्तों, 2014 से 20, उसके आगे की कहानी तो अभी कुछ पता ही नहीं है। शेयर तो तब भागा था, मतलब ये तो क्लियर हो गया कि ऊपर के लेवल पर माल नहीं बेचा गया है इनकी तरफ से, इनकी तरफ से माल नहीं बेचा गया है, ये चीज़ क्लियर हो गई है। बाकी दोस्तों पूरा कंप्लीट करके आपको वीडियो मॉर्निंग में मिलेगा, एक एक चीज़ इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। फ़िलहाल समरी यही निकल के आ रही है कि इनका कहना है कि इन्होंने माल नहीं बेचा है और लेंडर्स ने माल बेच दिया है जिनसे इन्होंने लोन ले रखा था। बैंकों के नाम भी लिए इन्होंने, ICICI bank, Canara bank, Axis bank, NBFC, other NBFC जो कंपनी होती है जो लोन देती है। काफ़ी कुछ निकल के आया है, कम से कम ये तो समझ में आया है कि प्रमोटर ने ऊपर के लेवल पे माल नहीं बेचा है। ये चीज़ अभी एक चीज़ समझ में आई है। दूसरी चीज़ ये नहीं आई समझ में कि अगर लोन नहीं था तो लोन ये आया कहाँ से? क्या पहले ही शेयर जो है गिरवी रख के लोन ले रखे थे और सेटलमेंट के थ्रू इन्होंने लोन नहीं चुकाया और उन्होंने शेयर को बेच दिया। जब कोई कंपनी लोन नहीं चुकाती है तभी तो शेयर बिकते हैं दोस्तों, वरना शेयर नहीं बिकते हैं। आपने गिरवी रख रखी है कोई चीज़, आपने अपने शेयरों को गिरवी रख रखा है, अगर आप टाइमली लोन चुका रहे हैं तो वो आपके शेयर क्यों बेचेगा? इसका मतलब आपने उस टाइम पे लोन नहीं चुकाया, इसीलिए उन लोगों ने आपके शेयर को सोल्ड कर दिया। ये चीज़ अभी तक समझ में आई है दोस्तों, कम्प्लीटली इस चीज़ को समझेंगे। फ़िलहाल के लिए यही ब्रेकिंग न्यूज़ है। Thank you, धन्यवाद।